नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Fantasy Gully की यूट्यूब चैनल में and welcome to the special set of eight videos that we have curated for you. आपकी बेहतरी के लिए ICC Women's World Cup के सारे जो टीम्स हैं, कंटेंडर्स हैं, उनकी हमने एक स्पेशल वीडियो फॉर हर टीम बनाई है इसी चैनल पे। आपको वो सारे वीडियोस एक ही प्लेलिस्ट पे मिल जाएंगे ICC Women's World Cup के ऊपर। और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करेंगे टीम बांग्लादेश के बारे में। जी बिल्कुल, इस पूरे वीडियो में मैं सिर्फ उनके स्क्वाड के ऊपर बात नहीं करूंगा, सिर्फ उनके स्ट्रेंथ्स आपको नहीं बताऊंगा, लेकिन मैं अपने हिसाब से ऐसे तीन प्लेयर्स पिक करूंगा जो आपके लिए इस टूर्नामेंट में बांग्लादेश की तरफ से गेम चेंजर्स बन सकते हैं। जी हाँ बिल्कुल, ये सेटअप वीडियोस हमने आप ही के लिए किया है कि जो टूर्नामेंट शुरू होने से पहले ही जो होमवर्क आपको करनी थी वो हम आपके लिए कर पा रहे हैं इस चैनल पे। इसीलिए प्लीज हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन जरूर दबाइए। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो आपको सीधा लेके जाएगा हमारे मोबाइल ऐप डाउनलोड के पेज को। वहां पे Fantasy Gully का मोबाइल ऐप जरूर डाउनलोड कीजिए, क्योंकि वहां पे मिलता है आपको दुनिया भर की fantasy cricket के लिए प्रेडिक्शन, एनालिसिस, लाइनअप्स, कॉन्टेस्ट, जितनी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए सारी अवेलेबल है फ्री ऑफ कॉस्ट। तो ऐप जरूर डाउनलोड कर दीजिए। At this point of time इस वीडियो में बात करेंगे हम टीम बांग्लादेश के बारे में और क्या उनका स्क्वाड रहने वाला है। Let's quickly look at the entire squad for Bangladesh getting into this particular World Cup. और आप देखेंगे कि एक नया कप्तान यहाँ पे आपको नजर आएगा, निगर सुल्ताना। उनके बारे में बात करेंगे। सलमा खातून हैं जिनकी एक्सपीरियंस काम आएगी, स्पिन गेंदबाजी करेंगे। रुमाना अहमद हैं इस टीम में, फरगाना हक हैं, झरनारा आलम जो कि शायद नया गेंद करेंगे, एक्सपीरियंस इनके पास भी है। शमीमा सुल्ताना है, फहीमा खातून, रितु मोनी, मुर्शिदा खातून, नाहिदा अख्तर, शर्मीन अख्तर, लता मंडल, शोभना मोस्त्री, फरीहा तृष्णा, सुरैया अजमीन और संजीदा अख्तर मेखला। ये इनकी स्क्वाड हो गई। इस स्क्वाड से मुझे जो पता चल रहा है वो ये है कि देखिए ये टॉप हैवी हैं, या तो इनके ऊपरी क्रम के दो बैटर्स जो हैं उनसे सबसे ज्यादा उम्मीदें हैं, या तो जो दो बॉलर जो कि गेंदबाजी ओपन करेंगे उनसे ज्यादा आप होप्स रख सकते हैं। मिडल ओवर्स में इनके पास वैसे प्लेयर्स नहीं हैं जो जाके एक्सप्लोड कर पाए, और शायद इसी एक कारणवश जो है बांग्लादेश इस टूर्नामेंट में पीछे रह सकती है। लेकिन कुछ ऐसे इंडिविजुअल टैलेंट हैं जो आपको फैंटेसी पॉइंट्स तो डेफिनेटली बना के देंगे। एक ब्रीफ आपको हिस्ट्री बता देता हूं कैसे ये अब बांग्लादेशी वुमेन का सेटअप हुआ है। देखिए, बहुत रिसेंटली जो है बांग्लादेशी वुमेन्स क्रिकेट में एक रेवोल्यूशन आया है जहां पे इंडिविजुअल सुपरस्टार्स क्रिएट हो रहे हैं, उनकी प्रोफाइल बिल्ड हो रही है, उनकी ब्रांड बिल्ड हो रही है। तो cricket is touching new territories in terms of marketing in Bangladesh. Of course थोड़ा सा वो मार्केट वहां पे उनको खुल रहा है, बड़ा पॉपुलर हैं ये क्रिकेटर्स वहां पे। अब इस टाइम पे जो रिसेंटली इन्होंने परफॉर्मेंस दी हुई है और उसी स्क्वाड से मैं आपको की प्लेयर्स तो बता दूंगा, लेकिन क्विकली देखते हैं कि बांग्लादेश की जो जर्नी रहेगी इस पर्टिकुलर टूर्नामेंट में वो कैसी है। देखिए, पांच तारीख को ये अपना पहला मैच खेलेंगी बांग्लादेश, अपना पहला मैच ओपनर, टूर्नामेंट ओपनर खेलेंगी साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट। दूसरा मैच इनका सात तारीख को है न्यूजीलैंड के अगेंस्ट। तीसरा जो मैच है वो फोर्टीन्थ को, एक अच्छा खासा सात दिन का गैप इनको, छह दिन का गैप इनको यहाँ पे मिलेगा। फिर वो चौदह तारीख को खेलेंगी पाकिस्तान के अगेंस्ट, अठारह को वेस्ट इंडीज के साथ मैच है, बाईस को इनके जो नेबर्स हैं इंडिया के अगेंस्ट इनका मैच होगा, पच्चीस को ऑस्ट्रेलिया के साथ मैच है और सत्ताईस को जो इनका लास्ट ग्रुप स्टेज का मैच होगा, वहां तक शायद पता चल गया होगा कि क्या बांग्लादेश दूसरे स्टेज में जा रही है। वो मैच सत्ताईस वाला मैच वो इंग्लैंड के साथ है। तो ये इनकी फिक्सचर्स लिस्ट हो गई। देखिए, इनके लिए तो ऑलमोस्ट सारा मैच डिफिकल्ट होने वाला है, लेकिन मैं अगर आपको मोटा-मोटी बताऊं तो देखिए शुरुआत बड़ा मैटर करता है। अगर साउथ अफ्रीका, न्यूजीलैंड, पाकिस्तान ये तीन मैचेस से इनको एक भी विक्ट्री नहीं मिलता है तो इट्स कर्टन्स फॉर देम। लेकिन अगर वो उन तीनों मैचेस से एक मैच जीत जाती हैं तो कोशिश करेंगी कि जो बाकी चार मैचेस हैं वहां से अगर दो में भी जीत मिलती है तो तीन चार विन्स के साथ ये शायद थोड़ा सा कंपीट कर पाए, लेकिन that is a long shot. लेकिन मैं आपको क्विकली बता देता हूं कि जो मेरे फैंटेसी प्रेडिक्टर बोर्ड में कौन से ऐसे बांग्लादेशी प्लेयर्स हैं जिन पे आप ट्रस्ट जरूर कर सकते हैं, जो आपको फैंटेसी पॉइंट्स बना के दे सकते हैं। पहला नाम मेरे लिस्ट में है जहानारा आलम का, जो कि देखिए बेहतरीन गेंदबाजी करती हैं, नए बॉल के साथ जो है इनको स्विंग जरूर हासिल होता है। इनकी बॉलिंग एवरेज जो वनडे क्रिकेट में है वो 29.3 है, जो कि काफी अच्छा है। इनका रोल यही रहेगा कि नया बॉल जब इन ग्राउंड्स में, अगर मैं आपको कंडीशंस बताऊं तो Christchurch, Auckland, Mount Maunganui, Hamilton, Wellington, Dunedin, यहां पे इन सारे ग्राउंड्स में आपको नया बॉल थोड़ा सा हिलता हुआ नजर आएगा। इसीलिए जहानारा आलम का जो है उनपे बड़ा होप रहेगा बांग्लादेशी टीम मैनेजमेंट को। दूसरे प्लेयर जो यहाँ पे मैं जिनको पिक कर रहा हूं as my you know as a fantasy game changer, वो है सलमा खातून। सलमा खातून इसीलिए देखिए इनकी जो एक्सपीरियंस है वो बहुत काम में आने वाली है एक बड़े इवेंट में। Experience right arm off spin bowler है, बैट के साथ थोड़ा बहुत इनकी कारकर्दगी है, लेकिन बॉलिंग इनका डोमिनेंट स्किल रहेगा। 22 की एवरेज है, अगर हम वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट की बात कर रहे हैं तो 43 विकेट्स के आसपास हैं, तो ये एक डेफिनेट गेम चेंजर बन सकती हैं। तीसरे प्लेयर यहाँ पे नजर आ रही हैं जो इनके कप्तान हैं, वो है निगर सुल्ताना, जिनके बारे में मैंने प्रॉमिस किया कि आपको मैं बताने वाला हूं। देखिए कीपर बैट्समैन है निगर सुल्ताना और इन्होंने पहले भी खेला हुआ है बांग्लादेश के लिए, ये नहीं कि इनका पहला मेजर बड़ा टूर्नामेंट है, लेकिन एज अ विकेट कीपर इनको बड़ा रेट करते हैं। कहते हैं कि at this point of time बहुत अच्छे इनको, इनके हैंड्स जो हैं बिहाइंड द स्टंप्स बड़े पक्के हैं, तो as a strong wicket keeper तो मैं इनको डेफिनेटली देखता हूं। Ballebaazi में क्योंकि देखिए अब कप्तानी का भार इनके ऊपर रहेगा तो she will put a higher price on her wicket, तो होपफुली ये आपको बैटिंग पॉइंट्स भी उतनी अच्छी तरीके से बना के देंगे। तो ये मेरे तीन players to watch out for हो गए। मैंने आपको पूरा का पूरा स्क्वाड बता दिया बांग्लादेश का, उसमें से मैंने प्लेयर छांट के आपके लिए बता दिए हैं कि इन प्लेयर्स के ऊपर आप नजर रख सकते हैं इसी चैनल पे। होपफुली आपने जो है बाकी टीम प्रीव्यूज चेकआउट कर लिए हैं, अगर नहीं किया है तो जाइए चैनल पे, एक ही प्लेलिस्ट पे आपको सारे टीम प्रीव्यूज मिल जाएंगे। इसीलिए मैं आपको कहता हूं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन जरूर दबाएं। डिस्क्रिप्शन में जो लिंक मिलता है to download the Fantasy Gully mobile app, उस पे जरूर क्लिक कीजिए, download the app right now, और उस ऐप पे आपको दुनिया भर की fantasy cricket की प्रेडिक्शन, एनालिसिस, कॉन्टेस्ट लाइनअप सारे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते हैं, इसलिए please download the Fantasy Gully mobile app. All right, इस टूर्नामेंट के लिए बेस्ट ऑफ लक बांग्लादेशी फैंस के लिए, आपको इस टूर्नामेंट के लिए बेस्ट ऑफ लक कहना चाहूंगा। कमेंट्स में हमारे साथ बात करते रहिए, कौन से प्लेयर्स के ऊपर आपको सबसे ज्यादा भरोसा है। Until next time we meet, from Babashish and the entire Fantasy Gully team, goodbye.